Deep Trivedi मनुष्य जीवन से संबंधित हर विषय पर प्रकाश डालते हैं। जीवन का ऐसा कोई पहलू नहीं है जिसे उन्होंने छुआ न हो। वे जीवन से संबंधित अनेक विषयों जैसे joy, success, confidence, DNA genes, fear, ego, मन, बुद्धि, लॉज ऑफ नेचर पर चर्चा कर चुके हैं। वे न सिर्फ सरलता से विषय को समझाते हैं बल्कि व्यक्ति में हाथों हाथ सकारात्मक परिवर्तन भी लाते हैं। उन्हें सुनकर अब तक हजारों लोगों की अनेक शारीरिक व मानसिक बीमारियां दूर हो चुकी हैं और इसी कारण उन्हें spiritual साइकोडायनामिक्स का पायनियर कहा जाता है। मनुष्य जीवन पर उनकी पकड़ का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि मनुष्य जीवन पर आधारित सर्वाधिक लेक्चर्स देने का रिकॉर्ड उन्हीं के नाम पर है।
Deep Talks, the detox for your mind by Deep Trivedi.
Good evening, ladies and gentlemen. Hello and welcome to Deep Talks, the detox for your mind. We request you to please maintain silence and switch your phones to the silent mode. We request you to please be seated while the talk is going on. Now, to take the topic further, we would like to once again invite on stage our speaker, Mr. Deep Trivedi. Can we welcome him with a round of applause, please? Thank you.
Thank you very much. हमारी इंटरनल सिस्टम में जो दो चीजें हमको सबसे ज्यादा प्रभावित करती है वो है हमारा मन और हमारी बुद्धि। अब सवाल ये है कि बहुत कम लोग हैं जिनको ये मालूम है कि मन और बुद्धि दो अलग-अलग चीजें हैं। अधिकांश लोग Mind को ही Brain कहते हैं, Brain को ही Mind कहते हैं। ये बड़े आश्चर्य की बात है। तो हमको दो ही चीजें सबसे ज्यादा प्रभावित करती वो है हमारा मन और हमारी बुद्धि। और मैंने जो जीवन देखा है, जो शास्त्र पढ़े हैं, जो किताबें पढ़ी है, उस हिसाब से मेरा कैलकुलेशन ये कहता है कि हजारों में एक को इसका फर्क मालूम है कि Mind क्या होता और Brain क्या होता। और मैं कोशिश करूंगा कि आपको इस सेशन में आपके Mind और Brain दोनों से अलग-अलग मिलवाऊं। अगर आपको मिल जाए कि हाँ हमारे अंदर दो अलग-अलग चीजें हैं, एक Mind है और एक Brain है, तो समझ लेना आपने बहुत बड़ा अचीवमेंट पा लिया।
मुझे नहीं मालूम कौन कितनी जल्दी इस बात को ग्रास्प कर लेगा, लेकिन मैं अपनी तरफ से कोशिश करूंगा आपको बहुत अच्छे तरीके से और सरल भाषा में समझाने की कि Mind और Brain हमारे भीतर दो अलग-अलग चीजें हैं और ये दोनों टोटल अलग-अलग फोर्सेस हैं और इन दोनों के टोटल कार्यक्षेत्र अलग हैं, दोनों की टोटल कैरेक्टरिस्टिक अलग है और दोनों के टोटल प्रभाव अलग हैं। और इन दोनों को अलग-अलग न पहचानने के कारण ही मनुष्य भयंकर बेहोशी में पड़ा हुआ है। अगर बेहोशी का सबसे परम कारण गिना जाए तो वो Brain और Mind का अलग-अलग अस्तित्व न पहचानना है। अब इसमें समस्या क्या आती, Brain और Mind में समस्या क्या आती ये भी समझ लेना। प्रेजेंटेशन चालू करो। ये थोड़ा सा ध्यान से शांति समझने की कोशिश करना। कोई भी चीज psychology की कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, धर्म की कोई भी चीज, मनुष्य की कोई भी चीज कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, क्योंकि हम अपनी सिस्टम के बारे में बात कर रहे हैं, कोई एलियन की हम बात नहीं कर रहे हैं, इसलिए बड़ा आसान है समझना। सिर्फ दिक्कत यह है कि उस तरफ का ज्ञान कम है लोगों को और उस तरह के ज्ञान में लोगों की रुचि कम है। दोनों ही जवाबदार है इस चीज के लिए। पहला फर्क समझ लेना बुद्धि और मन का, Mind And Brain का पहला फर्क है कि बुद्धि का मनुष्य के शरीर में physical existence है, Brain का हमारे शरीर में physical existence है, इसलिए विज्ञान हमारी बुद्धि को पहचानता है। लेकिन मन का शरीर में कोई भी physical existence नहीं है। दोनों ही कॉम्प्लिकेटेड है, बुद्धि कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर है और मन कॉम्प्लिकेटेड मैकेनिज्म है। अब दिक्कत यह आती है कि विज्ञान मन के अस्तित्व को मानता नहीं है, उसको मानना चाहिए भी नहीं। क्यों? क्योंकि विज्ञान क्या है? विज्ञान उस चीज का ज्ञान है जो चीज लेबोरेटरी की पटल पे लाई जा सके, पदार्थ का विज्ञान है। और धर्म क्या है, psychology क्या है? psychology उस चीज की चर्चा है जो अदृश्य है। एक फर्क समझ लेना, psychology को पदार्थ से कुछ लेना देना नहीं है और विज्ञान को psychology से कुछ लेना देना नहीं है। विज्ञान हमेशा से मन के अस्तित्व को नकारता है, क्योंकि मन के अस्तित्व को मानने का अर्थ होता है भगवान को मानना। और इसीलिए जब पार्टिकल को गॉड पार्टिकल कहा गया तो पूरे संसार के वैज्ञानिकों ने ऑब्जेक्शन उठाया कि भगवान का कोई पार्टिकल हो नहीं सकता, विज्ञान last authority of the world है। और बिल्कुल सही है।
क्योंकि विज्ञान जिस रोज मन के अस्तित्व में विश्वास करने लग जाएगा, विज्ञान जिस रोज अदृश्य में विश्वास करने लग जाएगा, उस दिन उसकी प्रगति पे फुल स्टॉप लग जाएगा। ये तो सीधी सी बात है। इसलिए विज्ञान को, जो विज्ञान की लेबोरेटरी में है, जो डॉक्टर है या जो भी है, उसको मन के अस्तित्व को नकारना पड़ेगा, नकारना चाहिए। क्योंकि डॉक्टर अगर ऑपरेशन कर रहा है, वैज्ञानिक अगर खोज कर रहा है, तो उसका भगवान में विश्वास नहीं है, होगा तो खोज ही नहीं कर पाएगा। फिर डॉक्टर बोलेगा साहब देखो लिवर ट्राई तो कर रहा हूं, लेकिन भगवान भरोसे जो हो जाए। नहीं, डॉक्टर को अपने हाथों पे विश्वास करना पड़ेगा, डॉक्टर को अपने नॉलेज पे विश्वास करना पड़ेगा, और डॉक्टर सही है। तो दुनिया में दोनों चीज इंपॉर्टेंट है। एक बुद्धि का अस्तित्व इंपॉर्टेंट है अपनी जगह पर, लेकिन उसका physical existence है। अब मैं मन की बात करता, लेकिन मन है, ये पहले मैं आपको समझाता हूं कि आपके पास मन है। अगर आप वैज्ञानिक नहीं है तो आपको यह मानना पड़ेगा कि आपके पास मन है, तो पहले मन को पहचाने। सारा विज्ञान और दुनिया के सारे वैज्ञानिक मना करते कि मन नहीं है, अदृश्य जैसी कोई चीज होती ही नहीं है, सब कुछ दृश्यमान है, सब कुछ हम लेबोरेटरी की पटल पे ले आएंगे और सिद्ध कर देंगे। विज्ञान का सोचना है। मैं हर साइंटिस्ट से पूछता हूं आज कि तुमने इतनी प्रगति कर ली, मनुष्य के शरीर की इतनी जानकारी प्राप्त कर ली, हैं, कोलेस्ट्रॉल का पता लगा लिया, डायबिटीज का पता लगा लिया, लिवर ट्रांसप्लांट कर लेते, हार्ट सर्जरी कर लेते, बड़ी मास्टरी हो गई तुम्हारी Human body में यार, बड़े बड़े कमाल करते तुम लोग तो। तो ये बताओ तुमको कभी दुख होता, कभी टेंशन होता? तो वैज्ञानिक बोले कहां होता। तो मेरे भाई बॉडी में टेंशन कहां छिपा है बताओ, क्योंकि टेंशन अदृश्य है, समझ लेना, वो मन की पैदा की हुई चीज है, टेंशन बुद्धि की पैदा की हुई चीज नहीं है। इसलिए विज्ञान कितनी भी प्रगति कर ले, कभी वो टेबलेट नहीं खोज सकता कि ये एक टेबलेट ले लो और आपको आजीवन टेंशन नहीं होगा, हो ही नहीं सकता। और कभी ऐसी टेबलेट दे दे तो आदमी उसी का मर्डर कर दे, बोले अब मेरे को टेंशन नहीं होना चाहिए। अब 302 लगेगी, अंदर होएगा, कैसे टेंशन नहीं होगा, हैं? समझ लेना। तो कोई भी वैज्ञानिक कभी भी ऐसा इंजेक्शन नहीं खोज सकता कि लाओ इसको सुबह शाम 6 इंजेक्शन का कोर्स देता हूं और ये सफल हो जाएगा। नहीं, सफलता मन का विषय है, सुख मन का विषय है, दुख मन का विषय है, टेंशन मन का विषय है, इसका विज्ञान से कोई ताल्लुक नहीं और इसका physical existence नहीं है।
इसलिए आज के बाद अगर आप ये जगत का पूरा गणित और अपने आप को अच्छे से समझना चाहते हो तो आपके भीतर दो चीजें, आपके बाहर भी दो चीजें, एक दृश्यमान जगत है जो आप देख रहे हैं, उसकी सारी बात करने का अधिकार सिर्फ विज्ञान को है, और एक अदृश्य जगत है जो दिखता नहीं है, उसकी सारी बात करने का अधिकार सिर्फ psychology को है। तीसरे जगत की मैं चर्चा नहीं करता जो कभी इधर की कभी उधर की बात करती, वो दुकानें हैं कि फिजिकल से आपके मन का दुख दूर कर दूंगा, अब फिजिकल से मन का दुख दूर नहीं हो सकता। बड़े अच्छे समझ लेना, बड़े ध्यान से समझ लेना कि जो फिजिकल चीज है उससे आपके मन का दर्द दूर नहीं हो सकता और आपका मन कभी भी फिजिकल चीज से खुश नहीं हो सकता। ये आपका भ्रम है, ये बेहोशी है, और इसी बेहोशी में सब जने सब पिनाते चले जा रहे हैं। बाकी आप सोचते, समझ लेना कि आप सोचते, आप प्लानिंग करते कि मैं ये डिग्री हासिल कर लूं, सब सेट हो जाएगा, कुछ सेट हुआ। आप सोचते शादी कर लूं, पूरे के पूरे सेट हो जाते ना। बाहर के जगत का आपके मन से कोई ताल्लुक नहीं है। सुख, सफलता, आनंद, मस्ती, टेंशन, दुख, ये सब मन के विषय हैं, इसका दृश्यमान जगत से कुछ लेना देना नहीं है। इसलिए psychology कहती कि संसार माया है और विज्ञान कहता कि माया नाम की कोई चीज है ही नहीं और हम झूले लाल हैं, है ना। कभी कहते हैं हाँ हाँ माया है, जब पत्नी चिल्लाती तो कहते थे माया है, और जब पत्नी प्रेम करती तो इसके अलावा कुछ है ही नहीं। यही सत्य है। हम पदार्थ से भी आकर्षित होते, मन के भी प्रभाव में आते, बीच में पड़े हुए हैं, लेकिन ये दोनों एक्सट्रीम्स अपनी जगह सही हैं। तो बुद्धि का physical existence है, मन का physical existence नहीं है, लेकिन मन से बड़ा सत्य कुछ नहीं है। क्यों? क्योंकि आप सोचते कि एक बड़ा घर हो जाएगा, मर्सिडीज गाड़ी हो जाएगी तो मैं खुश हो जाऊंगा। मर्सिडीज गाड़ी में कुछ नहीं है, आप सोचते कि उससे खुश हो जाऊंगा, तो खुशी तो मन का विषय है। बुद्ध बगैर मर्सिडीज के खुश थे, समझ लेना। और दुनिया में कितने अरबपति, खरबपति और सक्सेसफुल लोग हुए हैं जो बड़े दुखी हैं, और कितने फकीर हुए हैं जो बड़े मस्त हैं। फिजिकल जगत का आपके मन से लेना देना नहीं है और आपके मन का फिजिकल जगत से लेना देना नहीं है। दोनों अलग-अलग चीजें और ये दोनों आप में मौजूद है। जो फिजिकल देखती वो बुद्धि है और जो अदृश्य देखती वो मन है। और आपके सारे भाव, आपकी सारी बेचैनी, आप 24 घंटे मन के पीछे भगते कि मन खुश हो जाए बस।
मन प्रसन्न हो जाए बस, मन को दुख न पकड़े बस। आप बुद्धि की चिंता नहीं करते, लेकिन उपाय बुद्धि से करते हैं। ये पहला फर्क मैंने शॉर्ट में बताया कि दोनों का अलग अलग एग्जिस्टेंस है, एक अदृश्य जगत है, एक दृश्यमान जगत है, लेकिन आपका मन अदृश्य है और वही मेरा सब्जेक्ट है, और अदृश्य में जो बीच में आएगा वो बुद्धि आएगी और बुद्धि की सुनी बातें आएगी, बुद्धि से निकली बातें आएगी, जो मैं काटूंगा अगर वो कट जाएगी तो आपको अदृश्य का पता लगना शुरू हो जाएगा। नेक्स्ट, बुद्धि का भाव अच्छा बुरा है। बुद्धि का भाव सीधा सीधा समझ लेना, आपकी बुद्धि क्या है आपकी, वो अच्छा और बुरा सोचती, ये अच्छा, सोमवार को उपवास रखना अच्छा, ये बुरा, ये बुद्धि का सब्जेक्ट है, आप समझ लेना। अभी आपको समझना पड़ेगा, इसलिए मैं psychology कहता हूं धर्म को। धर्म तो है ही नहीं, आपकी जो धर्म की परिभाषा है वहां अच्छा बुरा सिखाती, अच्छा बुरा नहीं है। अच्छे बुरे की जो भी शिक्षा है वो बुद्धि की है। अगर मन की शिक्षा है तो गलत सही की है, कि गलत है कि सही है। इसलिए मन की सारी बातें एक ही बैरोमीटर पे चलती कि ये बात गलत है या सही है। जो अभी मैं कर रहा हूं वो गलत है या सही है। अभी इतिहास में क्या लिखा है ये मन नहीं जानता, वो बुद्धि जानती। नहीं नहीं नहीं, ये तो पाप है और ये बुरा है। अर्जुन वही तो कह रहा है, और शास्त्रों में लिखा है ये पाप है। कृष्ण बोल रहे हैं कि तू मन में जा, मन को मालूम है कि क्या गलत है और क्या सही है, तू अच्छे बुरे की बात मत कर। तो अर्जुन बुद्धि से सवाल पूछ रहा है, कृष्ण कह रहे हैं कि तू मन में जा, गलत सही की बात कर, अच्छे बुरे की बात मत कर। तो ये बुद्धि और मन का फर्क है। बुद्धि की सोच अच्छा बुरा, मन की सोच गलत सही। मैं कर रहा हूं वो गलत है या सही। नेक्स्ट, चलो ये तो सिंपल है कि बुद्धि का वजन लगभग तीन पाउंड है, मन के वजन का सवाल नहीं उठता क्योंकि टाइम एंड स्पेस के बाहर है, रत्ती भर जगह मन नहीं घेरता। इसलिए मैंने बोला कि विज्ञान कभी भी ऑपरेशन करके आपके दुख नहीं निकाल सकता, है ना। वो आपके शरीर में से कितनी चीजें निकाल देता और कितनी चीजें डाल देता, लेकिन आपके दुख कोई विज्ञान नहीं निकाल पाने वाला कभी भी। आपके टेंशन कभी वैज्ञानिक नहीं बोलेगा कि आओ ऑपरेशन करवाओ टेंशन का, ये नस में है भरा हुआ है मैं निकाल दूंगा, कभी नहीं होगा, होने वाला ही नहीं है। कोई ऐसा टेस्ट नहीं खोजा जा सकता विज्ञान के द्वारा, संभव ही नहीं है कि जिसमें रिपोर्ट आ जाए कि इस आदमी के भीतर इतने परसेंट टेंशन है, इतने परसेंट दुख छिपा है और वो इस तरीके से निकल जाएगा, ये दुख इसका बॉर्डर लाइन पे है, ऐसा कुछ भी रिपोर्ट आने वाला नहीं है।
तो मन टाइम एंड स्पेस के बाहर की चीज है, अदृश्य जगत की चीज है, समझ लेना। थोड़ा सा अदृश्य जगत समझा दूं ताकि आपको ये सब्जेक्ट समझने में आसानी हो जाए। आप कोई पेंटिंग देखते हैं, मैं वैज्ञानिकों को बोलता हूं कि पेंटिंग देखो कैसी है, वो बोलेगा ब्यूटीफुल। मैं बोलूंगा इसमें ब्यूटी कहां है बता, नोट करके ये ब्यूटी है। अरे वो ब्यूटीफुल अदृश्य जगत की बात है। तो कोई भी वैज्ञानिक, आइंस्टाइन हो, एडिसन हो, ब्रिलियंट है, इंटेलिजेंट है, सुपर्ब है, लेकिन उनको मन को नकारना पड़ेगा, ये उनकी मजबूरी है। लेकिन उनको मानना पड़ेगा कि अदृश्य जगत नाम की एक चीज है और वो आपके दृश्यमान जगत से करोड़ गुना पावरफुल है। इसीलिए हमेशा विज्ञान से psychology इंपॉर्टेंट रही है, क्योंकि वो पावरफुल जगत की बात करती। नेक्स्ट, ये बड़ा ध्यान से समझना, बुद्धि सबकी अलग अलग होती, बुद्धि सबकी अलग अलग होती। कोई एक समाज में मानता, कोई दूसरे समाज में मानता, ये बुद्धि का विषय है। कोई एक धर्म में मानता, कोई दूसरे धर्म में मानता, ये बुद्धि का विषय है। लेकिन जो बुद्धि से ऊपर उठा, जो केजी से बाहर गया, फिर वो मन में जाता और मन सब में एक सा है और मन सबका एक सा चलता, मन को कोई भेद नहीं है। इसलिए कभी आप कृष्ण को पूछेंगे कि आप हिंदू हैं, वो हिंदू नहीं होंगे। आप बुद्ध को पूछेंगे कि तुम बुद्ध हो तो वो नहीं होंगे। और सच तो ये है कि बुद्ध बुद्ध इसीलिए हैं कि हिंदू घर में पैदा होने के बाद भी वो हिंदू नहीं रहे। क्राइस्ट क्राइस्ट ही इसलिए हैं कि यहूदी घर में पैदा होने के बाद भी यहूदी नहीं रहे, वो इंसान हो गए। ये बुद्धि के विषय हैं, इसलिए आप बुद्धि को psychology से जोड़ने की कोशिश मत करना। बुद्धि सबकी अलग अलग होती, आप जितना अलग सोचते, जितने अलग प्रभाव मानते, वो आपकी बुद्धि की सोच है। आप सोचते कि जो मंदिर नहीं जाता उसका भला नहीं होता, तो अमेरिका में कोई मंदिर नहीं जाता तो क्या उनका भला नहीं होता? अलग अलग बुद्धि, वो सोचते चर्च में जाने से भला होगा, वो उनकी सोच है। लेकिन ये सारी सोच बुद्धि की है और बुद्धि का मनुष्य जीवन में वजन पांच दस टके से ऊपर नहीं है और मन का वजन नाइन्टी परसेंट है, क्योंकि मन आत्मा के निकट है, मन भावों का जगत है, मन मजबूत है। इसलिए मन सबका एक सा होता, मन सब में एक सा होता और मन एक सी सोचता, मन सनातन सोचता। इसलिए जो भी जितनी बुद्धि कमजोर करेगा उतना उसका मन मजबूत होगा।
बड़े ध्यान से समझ लेना आप, जितना आपको बुद्धि का डिवीजन मालूम है, जिसको कहते हैं ना कि हम उसको बुद्धिमान कहते हैं कि ये बुद्धिमान है, इसको सब मालूम है, वो जानता नहीं कीमत क्या चुका रहा है, क्योंकि बुद्धि और मन का टोटल हमेशा मनुष्य जीवन में सौ का रहता है। अगर बुद्धि मजबूत हो गई, साठ हो गई, मन चालीस, बुद्धि अस्सी हो गई, मन बीस। लेकिन मनुष्य सुखी और सफल तब तक नहीं हो सकता जब तक उसके मन की ऊंचाई ना बढ़े, और मन की ऊंचाई एक ही कंडीशन में बढ़ती कि बुद्धि कमजोर हो जाए। और मैं भी सिर्फ आपकी बुद्धि कमजोर करने में लगा हूं, मन अपने आप मजबूत हो जाएगा। मन भी मजबूत करूंगा ताकि बुद्धि कमजोर हो जाए। यही कृष्ण पूरी गीता में करते, कभी उसकी बुद्धि कमजोर करते, कभी उसका मन मजबूत करते। यही एक प्रोसेस है, दूसरी कोई प्रोसेस इस संसार में मनुष्य को ऊपर उठने की नहीं है। तो मन सब में एक सा होता, तो जितने आपके विचार एक से रहेंगे कि जो दस हजार वर्ष पहले के मनुष्य पे भी लागू, जो अमेरिका में भी लागू, जो पाकिस्तान में भी लागू, जैसे जैसे आप एक की तरफ आएंगे आप शक्तिशाली होते जाएंगे, जैसे जैसे आप भेद की तरफ आएंगे आप बुद्धि से सोच रहे हैं। नेक्स्ट, बुद्धि की खुराक अनुभव और जानकारी है। बुद्धि अनुभव से सीखती, जानकारियों से सीखती कि यहां पर यह लिखा है, इसने ये कहा है, ये सब बुद्धि की खुराक है। बुद्धि उससे मजबूत होती। मन को सीखने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, मन को अनुभव में कोई इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि मन थोड़ा सा आत्मा के निकट है, वो ज्ञाता है, उसका स्वभाव ज्ञाता का कि मैं जानता हूं, इसलिए वो स्वस्फूर्त है, वो अपने से चलता, उसको किसी बाहरी फोर्स की, किसी दुनिया के ज्ञान की जरूरत नहीं है। वो अपने आप चलता, वो अपने स्वफूरित है, वो अपने भीतर की शक्ति से चलता। मन स्वयं ज्ञानी है, स्वफूरित है, बुद्धि ज्ञान बाहर से लेती, ये फर्क समझ लो आप। इसलिए कोई भी डिसीजन पे जब आप बाहर पे डिपेंड रहते कि लाओ एनालिसिस करें, लाओ सोचें, लाओ इसकी रिपोर्ट बनाएं, आप फेल हो जाते और अंदर से सोचते कि नहीं सब ठीक है, ठीक ही होगा वो, ये जादू है मन का। नेक्स्ट, बुद्धि नियम से नहीं बरतती, कभी भी कुछ भी उपद्रव करती, कभी भी किसी भी तरीके से सोचती और किसी भी चीज का कैसा भी प्रभाव उस पर खड़ा होता, लेकिन मन और प्रकृति पूरी तरह से नियम पे बरतती। एक परसेंट उसके नियमों में अरबों साल के इतिहास में फर्क नहीं आया, पूरी तरह से नियमबद्ध है, उसको कोई चेंज नहीं कर सकता। इसलिए जो चीज आपके जीवन में नियम से नहीं बरत रही है वो बुद्धि की उपज है, मन की उपज नहीं है। मन पूरा का पूरा नियम से और प्रकृति पूरी की पूरी नियम से चलती है। नेक्स्ट, ये तो क्लियर है। बुद्धि विचारों का जगत है, बुद्धि का काम है सोचना।
पढ़ना, याद रखना, ये सब बुद्धि के काम है। वो सोचती, मन सोचता नहीं है, मन के पास विचार नहीं है, मन के पास भाव है और भाव शक्तिशाली है, विचारों की औकात ही नहीं है। विचारों का करेंगे क्या? आप खूब विचार कर लें, रोज पढ़ लें कि टेंशन पाप है, ईर्ष्या बड़ी परेशान करती, कुछ जलते, आपका विचार है, आपने पढ़ रखा है, आपका अनुभव भी है कि बड़े परेशानी होती जब ईर्ष्या होती, लेकिन जब मन में ईर्ष्या उठती तो आपकी ये बुद्धि काम नहीं आती। बुद्धि की औकात नहीं है, विचारों के जगत की कोई वैल्यू नहीं है। आप कितने ही ऊंचे विचार रख लें, हम करते क्या हैं, हम बुद्धि से विचार पढ़ते और विचार मजबूत करते, फिर कहते उच्च विचार होना चाहिए, बड़े उच्च विचार रख लेते। आप जरा सी एक फुलझड़ी छोड़ दो, यहां पे बैठे बैठे बालकनी में पहुंच जाते थे, कूद जाते फट से। बड़े उच्च विचार होते, इतने उच्च विचार होते कि पूछो मत आप, एकदम सरल सौहार्द होते। और आप कहते, आप इतना ही कह दे कि आपके जैन शास्त्र को कुछ ज्ञान नहीं है, सब शांति भंग हो जाती। क्यों? क्योंकि विचार से सोचते आप, विचार की कोई कीमत नहीं है। जब क्रोध आता, आपकी बुद्धि जानती कि क्रोध बुरा है, लेकिन मन से आता, विचार का करेंगे क्या? तो दो चीजों में फर्क समझ लेना कि विचारों की कोई कीमत नहीं है, भावों की कीमत है। भाव शक्तिशाली है और आपको भाव चला रहे हैं, विचार नहीं चला रहे हैं। लेकिन आप विचार ओढ़ते, विचार की कीमत क्या? वो तो कृष्ण गीता में कह के गए कि आत्मा हमारे, वो सुनने से, रोज रोज सुनने से कितनों की आत्मा अमर हो गई, समझ लेना। तो ये विचार है कि आत्मा अमर है, मन को मालूम है कि आत्मा अमर है, ये फर्क है। नेक्स्ट, बुद्धि जो है, brain जो है, वो Human body को कंट्रोल करता है। Mind डायरेक्ट Human body को कंट्रोल नहीं करता, लेकिन Mind Brain को कंट्रोल कर लेता है। आपने भी देखा होगा कि जो आपका भाव होते वही आप पे कंट्रोल करते, आपके विचार आप पे कंट्रोल कभी नहीं करते। आप सोचते कि कोई कुछ भी बोले मेरे को अपसेट नहीं होना है, रोज सुबह तय कर लें कुछ नहीं होने वाला है, चलने वाली भावों की है। तो आप चलते भावों से है, आप विचारों से नहीं चलते।
कृष्णा, मन और जीवन के मास्टर। कृष्णा एक प्रेमी, एक कलाकार, एक गुरु, एक राजनेता, एक व्यवसायी।
कृष्णा, शून्य से सृजन करने का एक श्रेष्ठ उदाहरण। कृष्णा, जो कठिनतम परिस्थितियों में भी हँसते हुए जीने की कला सिखाते हैं। कृष्णा, जिन्होंने जीवन का हर युद्ध जीता।
Deep Trivedi द्वारा लिखित किताब।
मैं कृष्ण हूँ। ये किताब कृष्ण के संपूर्ण जीवन पर रिसर्च करने के बाद कुछ इस साइकोलॉजिकल अंदाज में सिलसिलेवार रूप से लिखी गई है कि जिसे पढ़ते पढ़ते आपका जीवन भी बदलता चला जाएगा।
मैं कृष्ण हूँ।
ये किताब अंग्रेजी, हिंदी, मराठी तथा गुजराती में एक साथ आत्मन ई स्टोर डॉट कॉम साथ ही सभी प्रमुख ई कॉमर्स साइट्स पर भी उपलब्ध है।
नेक्स्ट, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है और आज डिटेल में तो इसमें नहीं जाएँगे, लेकिन शायद कल इसकी पूरी डिटेल में घुसेंगे इस डिफरेंस की कि बुद्धि जो मनुष्य का brain है ना, वो मन के ऑर्डिनरी भाव दबा देती। मन में कोई ऑर्डिनरी भाव उठता तो बुद्धि दबा सकती उसको, लेकिन मन के पावरफुल भावों को जब भाव अपने उफान पे आते या भाव थोड़े से मजबूत होते तो दुनिया की कोई बुद्धि उसको नहीं दबा पाती। और ये बुद्धि के पास जो दबाने की क्षमता है मन के भावों को, इसने मनुष्य को परेशान कर रखा है। और ये जो भावों को दबाने की शिक्षा दी जा रही है, उसने मनुष्य को बर्बाद और बेहोश कर रखा है। ये हम धीरे धीरे समझेंगे, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जो जितनी जल्दी अपने भीतर इस अनुभव को ले लेगा कि बुद्धि की इस अथॉरिटी ने मनुष्य को बर्बाद कर रखा है कि वो मन के भावों को दबा सकती, मन के भावों को डाइवर्ट कर सकती, मन के भावों को कमजोर कर सकती, मन के भावों को डाइल्यूट कर सकती, मन के भावों को मिसगाइड कर सकती। इसका जितना उपयोग आपके सारे ज्ञान देने वाले कर रहे और आप बुद्धि के उस उपयोग के कारण अपने मन को जो परेशान कर रहे, उस कारण से आपकी मन की शक्तियाँ उजागर नहीं हो रही। वरना भीतर आहा, आप चाहो जो बन जाओ, सब कुछ है, कुछ बाहर की जरूरत नहीं है। इतना शक्तिशाली मन हमारे भीतर है। नेक्स्ट, बुद्धि का कार्यक्षेत्र है एनालिसिस करना, प्लानिंग करना, मैनेजमेंट करना, ये सब बुद्धि के कार्यक्षेत्र में आता है। मन इसमें से कुछ भी नहीं करता। आप एक चीज समझ लेना, जब भी आप कोई प्लानिंग कर रहे हैं तब आपका मन नहीं, आपकी बुद्धि चल रही है। जब भी आप कोई एनालिसिस करते हैं तो आपकी बुद्धि चलती, जब भी आप कोई चीज मैनेज करते तो आपकी बुद्धि चलती, और बुद्धि हमारे टॉप पे है। और जैसे ही बुद्धि चलती मनुष्य थकना शुरू हो जाता, और जैसे ही थकना शुरू होता ऊर्जा कम हो जाती, मन ठंडा पड़ जाता, और उदासी, मनुष्य, चिंता, टेंशन उसको पकड़ना शुरू हो जाते। ये सिंपल नियम है। मन इसमें से कुछ भी नहीं करता, मन के लिए कोई प्लानिंग नहीं है। अगर महावीर या बुद्ध ये कहते हैं कि दिन में एक बार किसी घर के सामने खड़े होकर भिक्षा मांग लेना, मिल जाए तो खा लेना, नहीं तो भूल जाना, ये बात मन कर सकता, बुद्धि के समझ की बात नहीं है ये। कृष्ण कह सकते हैं कि ना कोई मरता ना कोई मारता अर्जुन, तू तो गाना गा, ना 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 रे ना रे ना रे, और तीर चला। ये कृष्ण कह सकते, अर्जुन की बुद्धि को ये बात समझ में नहीं आएगी, क्योंकि वो शास्त्रों की दुहाई देता रहेगा, पाप पुण्य अच्छा बुरा की दुहाई देता रहेगा, वो कृष्ण के मन की बात नहीं समझेगा। इसलिए एनालिसिस, प्लानिंग और मैनेजमेंट बुद्धि का काम है, सोचना बुद्धि का काम है, मेमोरी बुद्धि का काम है, मन का इसमें से कुछ भी काम नहीं है, मन को याददाश्त नहीं है। अगर आपको कोई भी चीज याद है तो वो आपकी बुद्धि है। कृष्ण ने गीता कहते तो कह दी युद्ध के मैदान में, लेकिन समझ लेना उनको याद नहीं है। दूसरी बार जब अर्जुन और उद्धव बोले कि महाराज गीता सुनाओ, बोले कौन सी गीता और कैसी गीता, किसको याद है? तो याद नहीं है ये मन है और याद है ये बुद्धि है। थोड़ा सा फर्क समझना। नेक्स्ट, समाज हो या शास्त्र, सब बुद्धि की उपज है। प्रॉब्लम क्या आती, मैंने पहले ही बोला कि बुद्धि जितनी मजबूत होगी मन उतना कमजोर होगा। हम भी कह देते कि Einstein dull student, Edison dull student, वो डल नहीं है, उनकी बुद्धि कमजोर है, इसलिए उनका मन मजबूत है। हम सुनते भी, पुराने से पुरानी कहावत सुनते कि प्रोफेसर भुलक्कड़ होते। प्रोफेसर मतलब इंटेलिजेंट है ना। अब बुद्धि याद रखती, इंटेलिजेंट आदमी को कुछ याद नहीं रहता और बुद्धि सब याद रखती। तो जितने भी आप चीजें सुनते हैं, तरह तरह की बातें, वो बुद्धि की निकली चीज है। और पूरी गीता में अर्जुन बुद्धि की चीजें कृष्ण को सुना रहा है और कृष्ण उसको मन की वाणी कहने की, ये तू भूल जा, ये तू भूल जा, ये तू भूल जा, तू भूल जा, क्योंकि ये बुद्धि की उपज है, ये बुद्धि से निकली है, इसका प्रभाव तेरे मन तक नहीं पहुंचेगा। मन तो आर्ट है, मन से कलाएं बहती, और जो भी दुनिया में सुखी और सफल हैं सबके सब आर्टिस्ट है। कलाएं बहती, व्यवसाय भी एक कला है। एक अगर धीरूभाई अंबानी या एक बिल गेट्स या एक स्टीव जॉब्स अगर इतनी ऊंचाई पे पहुंचते, या एडिसन, आइंस्टाइन या कृष्ण बुद्ध, तो ये पहुंचना एक कला है। मन के भीतर से कला बहती। हम करते क्या है समझना, आप स्कूल में पढ़ते क्या है? अगर आपको साहित्यकार बनना है तो आपको क्या पढ़ाया जाता? कबीर, कालिदास, और फिर आपको डिग्री मिलती एम ए इन लिटरेचर। किसी कविता पढ़ के अनपढ़ कबीर और कालिदास की।
फिर आपको वैज्ञानिक बनना है, विज्ञान में कुछ करना है तो एडिसन, राइट ब्रदर्स, और ये सब अनपढ़ थे, कोई दूसरी फेल कोई पेरी फेल है, उनको पढ़ के आप डिग्री पा रहे हैं। तो वो मन से निकली बात है, एडिसन, राइट ब्रदर्स मन से निकली बात है, आप बुद्धि से पढ़ रहे हैं उसको, तो एडिसन पढ़ के कोई एडिसन थोड़ी बनेगा। नेक्स्ट, फिर आप देख लेना दोनों का फर्क। बुद्धि दूसरों को प्रभावित करती भी और दूसरों से प्रभावित होती भी, उसको एक ही काम है, कैसे किसी को इंप्रेस कर दूं, बस। और ऐसे ऐसे लड़के होते, कोई लड़की कह देना चाहिए मुझे फ्रेंच अच्छी लगती, क्लास अटेंड करने लग जाते, इंप्रेस कर दूं। कई लोग उपवास पे उतर आते, छत्तीस छत्तीस उपवास करते, फिर उनकी रथ यात्रा निकलती, सब लोग प्रसन्न रहते जिन्होंने उपवास नहीं किए रथ यात्रा में शामिल है, और बेचारा उपवास किया हुआ यूं यूं होता रहता। क्या है ये? तो बुद्धि है, ये सब बुद्धि की बातें आपको समझा दी गई, ये धार्मिक बात नहीं, लेकिन समझ लेना, जो दूसरों से प्रभावित होती भी और दूसरों को प्रभावित करती भी, मन को किसी दूसरे में इंटरेस्ट ही नहीं है, उसको अपनी समस्या अपने से मतलब, वो मन है, स्वतंत्र है, बादशाह है, और इतना बड़ा बादशाह है कि आप कल्पना नहीं कर सकते। और जिसने मन की बादशाही नहीं जानी वो जीवन में साहस नहीं कर सकता, क्योंकि बुद्धि समझा देती अरे बड़ा रिस्क है इसमें। अरे तो कृष्ण यही तो कह रहे हैं कि छल करने वालों में जुआ मुझे जान। अर्जुन कहता है नहीं, युद्ध में बड़ा रिस्क है, कौरव जीतेंगे हम जीतेंगे हम नहीं जानते, तो क्या फर्क पड़ गया, न कोई मरता न कोई मारता, कूद जा। लेकिन बुद्धि अर्जुन की मजबूत है, नहीं कूद सकता। तो मन बादशाह है, स्वतंत्र है, उसको कोई अपना भला बुरा नहीं चाहिए, वो मस्त है हर हाल में, और वो साहस है उसमें पूरी दुनिया से लड़ने का, दुनिया से झगड़ने का और दुनिया के खिलाफ जाके मस्त रहने का, जो बुद्धि में नहीं है वो प्रभावित होती और प्रभावित करती। नेक्स्ट, हाँ, बुद्धि आवश्यकताओं की खोज करती, बुद्धि सिर्फ देखती, हाँ रोशन हो सकता है, एनालिसिस कि अगर सूर्य चमक रहा है तो संसार में भी नीचे भी कोई चीज चमक सकती, ये एडिसन की बुद्धि का काम है। लेकिन फिर पैंसठ सौ फिलामेंट यूज करना या थकना नहीं, वो मन करता, मन शक्ति सप्लाई करता और बुद्धि आवश्यकता की खोज करती। नेक्स्ट, बुद्धि हजारों बंधनों में रहकर जीती। जहां जहां बंधे हैं और जिन जिन कारणों से बंधे हैं, समझ लेना ये आपकी बुद्धि का काम है। और जहां जहां आप बंधना नहीं चाहते, समझ लेना ये मन का धक्का आ रहा है, मन बंधना नहीं चाहता। और सारे दुख क्या है कि बुद्धि ने मन को बांध रखा है। बुद्धि का बंधन खुल जाए मन को तो दुख नाम की कोई चीज मनुष्य जीवन में है ही नहीं। सारे बंधन बुद्धि के हैं, मन स्वतंत्र है, खुलकर जीना चाहता, खुलकर जीता, उसको कोई बंधन नहीं है। नेक्स्ट, बुद्धि तोड़ने में मास्टर है। अच्छा बुरा, पाप पुण्य, मेरा तेरा, अपना पराया, लाभ हानि, ये सब बुद्धि के विषय हैं। और आप पूरी गीता पढ़ें तो अर्जुन सिवाय इनके और कुछ नहीं कहता। कृष्ण ये पाप, कृष्ण ये पुण्य हमने सुना हुआ है, कृष्ण इसमें हानि हो जाएगी, कृष्ण इसमें लाभ होगा। तो कृष्ण क्या कहते हैं अर्जुन से? सब बातें छोड़ दे अर्जुन, तेरे बहुत सुन लिए पाप पुण्य अच्छा बुरा सब सुन लिया मैंने। तो कृष्ण गीता में कहते हैं अर्जुन से कि तू एक काम कर अर्जुन, लाभ हानि, पाप पुण्य, अपना पराया, मान अपमान, सर्दी गर्मी, सबको समान मान ले, फिर तू युद्ध कर या दुनिया का कोई भी भयानक कर्म कर, तू पाप को प्राप्त नहीं होगा। सिंपल समझ लेना, धर्म की दूसरी कोई परिभाषा नहीं है। आप जो तोड़ के देखते हैं वही अधर्म है। आप मत तोड़ के देखें, आप करें कोई ऐसा कर्म, एक कर्म करें जीवन में जिसमें ना लाभ होता हो ना हानि, आप करके देखना, जिसमें ना आपको मान मिलता हो ना अपमान मिलता हो, आप करके देखना। कृष्ण कह रहे हैं कि तू ऐसा कर्म कर, ऐसी भाव दशा में युद्ध कर, तू पाप को प्राप्त नहीं होगा। लेकिन तू सोचता कि राज्य मिलेगा, कि मैं मर जाऊंगा, कि शास्त्र ऐसा कहते, तो तू तो बड़ी ऊंची ऊंची उड़ानें उड़ रहा है, लेकिन सब चीजों को काट दे तो कभी पाप को प्राप्त नहीं होगा। तो मन का ताल्लुक आपके जीवन के भावों की गहराइयों से है। अगर आपकी गहराई में लोभ आ रहा है, फिर आप कुछ भी कर लें, हैं, कितने ही उपवास कर लें, कितने ही मंदिर में बैठे, क्या फर्क पड़ जाएगा? अंदर का भाव क्या है? लोभ हो गया, कृष्ण कह रहे हैं जा खुश हो जा, और तू युद्ध कर, लेकिन लाभ नहीं, हानि नहीं, मान नहीं, अपमान नहीं, सुख नहीं, दुख नहीं, ऐसा कोई भी कर्म आप कर लेना और लगातार ऐसे कर्म करते चले जाना। मैं आपसे पूछूंगा आत्मा क्या होती है और आप मुझे बताएंगे आत्मा क्या होती है। नेक्स्ट, बुद्धि में रत्ती भर क्रिएटिविटी नहीं होती। क्रिएटिविटी बुद्धि का सब्जेक्ट ही नहीं है, क्रिएटिविटी मन का सब्जेक्ट है। और दुनिया में जो भी सफल हैं वो सब क्रिएटिव हैं। एडिसन ने बल्ब खोजा इसलिए वो सफल है। आइंस्टाइन ने E is equal to M C square कहा इसलिए वो सफल है। कृष्ण ने गीता कही इसलिए वो सफल है। और जिसने जो करा और कहा, पहली बार करा और कहा, वो सब क्रिएटिविटी में आ जाता। और आज के बाद आप कोई को भी देखना, अगर वो सफल है तो एक ही कारण से कि वो क्रिएटिव है, उसने कुछ नया किया है। और वो नया कब कर पाएगा? जब उसका मन मजबूत होगा। और मन कब मजबूत होगा? जब उसकी बुद्धि कमजोर होगी। सिंपल गणित है जीवन का। बुद्धि के मैंने जो जो कैरेक्टरिस्टिक बताई उनमें से अधिकांशों से बचने जैसा है। आप अपने आप मन की गहराई में उतर जाएँगे। और मन से तो क्या फर्क पड़ता है, आप अनपढ़ है, नास्तिक है, धर्म में मानते नहीं मानते, क्या आप जानते, मन को कोई गुलामी नहीं। और मन स्वस्फुरित है, क्रिएटिव है, ऊर्जा से भरा है, स्वतंत्र है और बादशाह है। फिर वो नहीं देखता कि मैं अनपढ़ हूं, वैज्ञानिक कैसे बन सकता हूं। एडिसन ने नहीं सोचा कि दूसरी फेल हूं, हजार आविष्कार कैसे कर सकता हूं। अरे तू ही तो कर सकता है। बाकी जितने पढ़े लिखे हैं बेचारे टाइप कर रहे हैं, चौपाटी पे भेल बेच रहे हैं सारे बुद्धिमान। मैं आपको कह रहा हूं बुद्धि कमजोर करो, आप बुद्धि मजबूत करते। इसलिए जो जो मैं कह रहा हूं आप उस पर गौर करो और तोड़ो। जितनी जल्दी तोड़ोगे, न उम्र का बंधन है, न स्वास्थ्य का बंधन है, न शरीर का बंधन है, न जन्म का बंधन है, तुरंत निकल जाएँगे। क्रिएटिविटी अंदर से आएगी, मस्ती अंदर से आएगी। नेक्स्ट, बुद्धि की जरूरतें हजार है, सब जानते हैं हम। ये हो जाए, फिर ये हो जाए, फिर ये हो जाए, फिर ये हो जाए, फिर मैं सेट। अच्छा, ये सब होने में कितने साल लगेंगे? 110 20। तो सेट कब होगा? मन स्व सेट है। आप किसी की भी प्लानिंग पूछ लो, यार तेरे को क्या है, अरे मजा नहीं है, कब आएगा मजा? बस देखो ये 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 हो जाए तो मैं बड़ा मजे में आ जाऊँगा। आप उसकी लिस्ट देखेंगे तो सोचेंगे तो दो पांच सौ साल पहले पूरी होने वाली नहीं है। यानी पक्का कह दिया उसने कि मैं 500 साल तक तो हंसने वाला हूँ ही नहीं। मन के लिए अपना मूड बादशाह है। अगर मेरा मूड खेलने में है और मुझे खेलने मिल गया तो मैं उसी क्षण भगवान हो गया। कौन तुमको आगे पीछे की पूछता? सब कुछ करके भी रहना तो खुश है ना। तो जहाँ खुश हो वहाँ से भी बुद्धि हटा देती, चुप, खुश होने के लिए उम्र पड़ी है, हैं? अभी तो दुखी होके काम कर, मेहनत कर।
ये अजब गजब की बुद्धि है। कमाने के पहले टैक्स की चिंता करती और टैक्स चोरी करके इनकम टैक्स की चिंता करती। एक मिनट चैन से नहीं रहती, ना रहने देती। नेक्स्ट, सीधी बात है, बुद्धि एक्सट्रोवर्ट है, मन इंट्रोवर्ट है। नेक्स्ट, मेमोरी बुद्धि का पावर है, मैंने पहले कहा मन को कोई मेमोरी नहीं है। अगर किसी को कुछ याद है तो समझ लेना वो बुद्धि का सब्जेक्ट है, आपका मन कमजोर हो जाता है। नेक्स्ट, बुद्धि के लिए नफा नुकसान महत्वपूर्ण है। आप देखना आप क्या करते हैं, बुद्धि कहां ले जाती, ये कर लो इसमें फायदा है। मन कहता मुझे क्या करना फायदे से, मन कहता करने में क्या होगा, करने में तकलीफ होगी, नहीं करना, फायदा कल होगा, तकलीफ आज हो रही है। बुद्धि बोलती नहीं, कष्ट नहीं तो जीवन नहीं, कड़ी मेहनत, पक्का इरादा, अनुशासन, काम ज्यादा। मन बोलता भैया वो सब तू रख, ये सब करने में कितना संकट। जिनको मिला बड़ी आसानी से मिला, कोई धन कमाने नहीं गया। आप ये मत सोचना कि ये बिल गेट्स से तो बड़ी मेहनत करी, नहीं नहीं नहीं, मेहनत करने वाले रखे हुए उसने, बुद्धिमान है वो लोग। आप बुद्धि कमजोर कर रहे हैं, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। प्रकृति इतनी दयालु है, दिल खोल के दिया उसने मन में। प्रकृति की अंतिम क्रिएटिविटी हम है। जितनी सत्ता प्रकृति के पास है उतनी सत्ता आपके भीतर मन में छिपी हुई है। कहां मांगते, क्या कमाते, कहां जाते, क्यों जाते, इसको पकड़ लो बस। इसलिए मन के लिए क्षण महत्वपूर्ण है कि आप जो कह रहे हैं सब सही, लेकिन इस क्षण मेरा क्या हो रहा है। मन ये कि सवाल पूछता, आप देखना बच्चा भी रोता, बच्चा भी सवाल पूछता, माँ पापा आप कह रहे हो वो सही, लेकिन होमवर्क करने के बजाय खेलने जाऊं तो मजा आएगा। हम बोलते नहीं, 20 साल मजा नहीं लेने का। तो बेचारा 25 साल का होता, वो बोलते माँ मजा लो, नहीं पहले शादी कर। नेक्स्ट, बुद्धि चलाए जाने वाला कंप्यूटर है, बुद्धि को कोई भी चला जाता और हमको सब जने चला ही रहे हैं, लेकिन मन स्वयं चलने वाला कंप्यूटर है, मन को कोई चला नहीं सकता और बुद्धि को जो चाहे चला देता। तो आप जब किसी की भी बात सुन के चलने लग जाते तो समझ लेना आप बुद्धि से चल रहे हैं। नेक्स्ट, बुद्धि के किसी कार्य में फ्लो नहीं होता। ये बड़ा सूक्ष्म फर्क समझ लेना कि कोई भी कार्य के परिणाम कब आएंगे, जब उस कार्य में फ्लो होना चाहिए। अगर कोई आप नाइट देखने जाते, कोई गायक गाता, कोई स्पीच देता, कोई पेंटिंग बनाता, कोई कुछ बोलता, कोई कुछ लिखता, आप कोई कार्य करते, आप पढ़ते, आप ऑफिस में बैठे अपना कार्य कर रहे हैं, लेकिन कार्य में फ्लो होगा तो परिणाम आएगा, और बुद्धि के कार्य में फ्लो नहीं है, इसलिए दो दो मिनट में थका देती है आपको। एक काम करते करते दस इंटरवल लेते, ये बुद्धि का काम है। और मन डूब जाता। एडिसन सत्ताईस दिन लेबोरेटरी में डूब सकता, क्योंकि मन के साथ पहुंचा कि बल्ब खोजना है, वो भूल ही गया कब सत्ताईस दिन हो गए। कई बच्चे ऐसे होते हैं, ये मत समझना, वो पढ़ते हैं और खो जाते हैं, मालूम नहीं पड़ता कब रात निकल गई। और कई ऐसे होते हैं जो दो मिनट नहीं पढ़ सकते। तो जब बुद्धि से आप पढ़ेंगे तो दो दो मिनट में मालूम पड़ता। बुद्धि से कोई भी काम करेंगे तुरंत थकान महसूस होती, मन से कोई भी काम करेंगे समय का पता ही नहीं चलता। तो जब भी समय का पता चलने लगे ना तो काम बंद कर देना, दम नहीं है। कितनी मेहनत कर लेंगे, बुद्धि चल रही है ना, बुद्धि काम कर रही है, परिणाम नहीं आएंगे। अगर मन से, अगर मन से ही कृष्ण आ जाएगा तो मीरा पूरे जीवन भर गलियों में नाची, कोई फर्क नहीं पड़ा। यहां तो मंदिर जाते, अरे वो पार्टी आ गई होगी, ये कृष्ण के पास आप गए, क्या फायदा, छोड़ो। नेक्स्ट, डर डर कर जीना बुद्धि का स्वभाव है, मन को कोई डर नहीं है, एक्चुअली डरने का कारण ही नहीं है। लेकिन ये जब टॉपिक आएगा तब समझाएंगे। लेकिन मनुष्य जीवन में डरने का कोई कारण ही नहीं है, सब हमारी इल्यूजन है। ये जितने भाव है हमारे इल्यूजन है जो बुद्धि कारण आए। नेक्स्ट, हाँ बस ये बड़ा फर्क है। बुद्धि की सोच इस जन्म की है, मन की सोच अनंत की है। तो जब आप अनंत की सोचते और जितना अनंत की सोचते, समझ लेना आपका मन शक्तिशाली है। जब आप इतना सोचते, एक दायरे में सोचते, तो वो काम बुद्धि का है। बुद्धि कनिंग है, मन सरल है, ये तो बड़ा सिंपल है, क्योंकि बुद्धि के किसी भी कार्य में लाभ हानि, लॉजिक, अपना मेरा तेरा पराया, अच्छा बुरा ये रहेगा। मन ये सब देखता ही नहीं। कृष्ण अच्छा बुरा देखने लग जाते हैं तो वो भी हमारे साथ यहीं बैठे होते हैं। तो कृष्ण सरल है या आपके समझना पड़ेगा कि कृष्ण से सरल मैं तो जानता हूं दूसरा कोई व्यक्ति ही नहीं है, लेकिन बुद्धि कनिंग है। और एक छोटी सी बात कृष्ण की सरलता की बताऊंगा तो शायद आप मन की ऊंचाई समझ सकें कि कृष्ण के बारे में इतनी गलतफहमियां क्यों हैं। मैंने तो खैर कृष्ण की पूरी लाइफ लिखी है, सारे शास्त्र पढ़ के, वो किताब रिलीज भी होगी, बड़े बारीकी से कृष्ण को देखा है। आप क्या सोचते हैं? आपकी बुद्धि सोचती है कि कृष्ण ने वचन दिया था कि हथियार नहीं उठाऊंगा, फिर भी हथियार उठा लिया।
आप इतना ही सोच सकते, क्योंकि कृष्ण की ऊंचाई की कल्पना नहीं है। कृष्ण ने जब वचन दिया था, समझ लेना, कृष्ण एक बार में एक क्षण से ज़्यादा नहीं जीते। मन की ऊंचाई समझने की कल्पना करना, और वो क्षण बीतते ही सब भूल जाते। वाकई कोई मेमोरी नहीं है। जब वचन दिया था कि हथियार नहीं उठाऊँगा, ही मीन इट. और जब हथियार उठाया तब उन्हें याद ही नहीं कि ऐसा कोई वचन दिया था, क्योंकि एक एक क्षण की बात है, इस क्षण हथियार उठाना ही पड़ेगा, उठ गया, काम खत्म हो गया। सिंपल बात है। तो मन इतना सरल है और हम बुद्धिमान लोग हैं, वचन दे दिया तो दे दिया, धर्मराज बन के दिखाएँगे, हैं? तो समझने की कोशिश करना, आपको सिखाया जाता बुद्धि से, अनुशासन तो होना ही चाहिए। मन कहता कैसा अनुशासन, जागे तब सवेरा, आज छह बजे उठे, कल पांच बजे उठे, बोलेंगे नहीं पांच बजे पहली घंटी बजती, उठ जाने का। तो मन सरल है, बुद्धि कनिंग है, वो आपको सिखा देती सोमवार को भूखा रहना पड़ेगा। मन को ये सब नहीं मालूम, बड़ा सरल है, वो इतना समझता भूख लगी खाना खा लो शांत हो जाएँगे। कितना सरल तो जीवन है, क्यों उपद्रव करना, अपने आप को क्यों सताना, बड़ा सीधा और सरल है। ये जो कॉम्प्लिकेटेड है ना मास्टर, वो बुद्धि है। वो जने कहां कहां से आइडिया ढूंढ के लाती, और ऐसे ऐसे ढूंढ के लाती कि किसी को हंसने ही नहीं देती। मन कहता भैया बड़ा सिंपल है, हैं? भूख लगी है खाना खाना है, नींद आ रही है सो जाना है। नहीं आज तो वो क्या जागरण है। अब बेचारी बच्चियों का माथा दुख रहा है, किसी को चक्कर आ रहे हैं, क्या हो रहा है? तो मेहरबानी करके एक स्टेप और हम आगे बढ़े। अगर आपको मन बुद्धि का फर्क समझ में आ गया हो तो इसको छोटी मोटी उपलब्धि मत समझना। मुझे नहीं मालूम कि ये जो हिमालय पे जाके 10-20 साल बैठते उनको मन बुद्धि का फर्क समझ में आया या नहीं, मुझे आज तक नहीं दिखा, ना मैंने आज तक समझ में आया। लेकिन मैंने आपको बड़े सिंपल तरीके से आपकी दो अथॉरिटी से मिलवाया और मुझे उम्मीद है कि आप सबको अपने भीतर की इन दोनों अथॉरिटी की सत्ता समझ में आ गई होगी, दोनों का एग्जिस्टेंस समझ में आ गया होगा। और जिसको आ गया वो आज के बाद अपने कमजोर मत समझना, क्योंकि पक्का बता रहा हूं वो हजार ज्ञानियों पे भारी है, हजार ज्ञानियों पे भारी है जिसको मन और बुद्धि का फर्क समझ में आ गया।
हाय, मेरा नाम शील कुमार अवस्थी है और मैं बैंक में काम करता हूँ as a senior manager.
My name is Omkar Kulkarni and I'm a engineering student.
मेरा नाम जयराम प्रसाद है, मैं सेल्फ एम्प्लॉयड हूँ।
मैंने इनकी बुक पढ़ी I am the mind. Sir ने I am the mind book में बहुत क्लियरली मेंशन किया है कि Mind किस तरीके से वर्क करता है, कैसे प्रॉब्लम्स को क्रिएट करता है और इसका सोल्यूशन क्या है लाइफ में।
It's a really great book that I've come across in so many years. I've read many books, but this one stands apart.
इस पुस्तक की सरल भाषा, साधारण ढंग से मन का क्लासिफिकेशन ने मुझे बहुत प्रभावित किया है।
I have read the book. It clearly identifies, uh, explains the difference between your brain and the mind.
All the seven states of the mind are clearly defined in that book, and that's, that's the best thing about the book.
So it's a v- very nice book written in a very clear language.
मेरा तो मानना है मैं मन हूँ पुस्तक हर व्यक्ति को पढ़ना चाहिए। ये जिंदगी को आसान बनाने का सरलतम तरीका है।
अगर ये आई एम द Mind एक बार समझ में आ गई, it is going to make the magic in the life.
अब ये टॉपिक मैं यहाँ समाप्त करता हूँ, कल इससे और आगे जाएंगे। किसी का क्वेश्चन हो इसमें तो प्लीज।
હલો.
हाँ बोलो बोलो।
બુદ્ધિ અને મનના આપે ત્રીસ જેટલા મુદ્દાઓ સમજાયા ફરક. એની બ- બેની વચ્ચે મનને આપે વધારે શક્તિશાળી બનાવ્યો એવું દેખાયું મને, શક્તિશાળી છે.
એ જ એ જ શક્તિશાળી છે, બુદ્ધિમાં કોઈ શક્તિ નથી વિશેષ.
તો મેં એની વચ્ચે બરાબર એક ગાંડાને મૂકી દીધો, બુદ્ધિશાળી ગાંડો, અને એને વચ્ચે મૂક્યો ત્યારે મને એમ લાગ્યું કે બુ- સૌથી જો વધારે વધારે સુખી હોય તો ગાંડો છે.
<laughs> ऐसा है कि बिल्कुल सही बात बोली इन्होंने, वेरी इंटेलिजेंट। हम हमेशा कहते हैं धर्म की psychology की पुराने से पुरानी खोज है कि अल्लाह मेहरबान तो गधा पहलवान। आप सबने सुना होगा। आप ये जो कहावतें कहते कि जो psychology के सेंटेंस कहते, आप उसको समझते नहीं, गंभीरता से लेते नहीं। ये सब ज्ञानी हैं, लेकिन गधा बनने को तैयार कितने हैं? मैं तो कह रहा हूं सबसे ज्यादा सुखी गधे हैं जिनको नहीं मालूम है। बुद्ध वही तो कह रहे हैं कि जिसको नहीं मालूम है आत्मा होती भगवान होता वो तो सुखी है। जो जानने निकला है कि सुख कैसे मिलेगा वो दुखी हो गया, पक्के में दुखी है वो, वरना दुख है नहीं। हम खोजने निकलते हैं कि सुखी कैसे होंगे, उस प्रोसेस में दुखी हैं। गधे को मालूम ही नहीं पड़ता, बेचारे एडिसन को, इनको, उनको किसी को मालूम ही नहीं पड़ता कि इसको दुख कहते हैं, तो खुशी खुश है। तो बात सही है, गधे का मतलब होता है आपकी बुद्धि कमजोर। अगर बुद्धि कमजोर है तो दुनिया को बेवकूफ दिखेंगे आप, निश्चित दिखेंगे। क्योंकि कोई बोलेगा आपको कि इसका काम कर दो यार, और इसने पिछली बार धोखा दिया था, छोड़ना मत, ये बुद्धि कहती, मन कहता क्या फर्क पड़ता है, काम करने में मजा आएगा, सुखी होगा, खुश होगा, कर देती तो गधा लगता हमको। लेकिन वो कबीर कहते हैं ना कि चादर बुनते थे तो इतने सरल थे कबीर कि सात आठ रोज में एक चादर बुना दी और वही उनकी जीविका थी। घर में बच्चा था कमाल, पत्नी लुई थी, तो चादर बेचते तो खाना आता, लेकिन कोई चादर लेने वाला आता, कभी उसको चादर देते, वो पुस्तक कितना लूं, बोले किस बात का लूं, धागा भगवान, चादर बुनने वाला भगवान, चादर पहनने वाला भगवान, भगवान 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 से क्या ले लेगा। तो घर में भूखों मरते लुई और कमाल। तो आप बोलेंगे तो गधा है कबीर। भाई गधा है तभी तो हम उसके दोहे सुनते हैं, हमारे कौन सुनता है? प्लीज।
Sir, I am running sixty fifth year, पैंसठ साल का हो गया हूँ और इस ज़िंदगी में कम से कम पचास हज़ार लोगों के साथ मेरा पाला पड़ा होगा।
हम्म, हाँ बरोबर। <laughs> अरे very good,
I am a banker, retired manager from Bank of Baroda.
बराबर। हम्म,
But उसमें मैंने देखा है कि जो लोग मेरे सामने कुछ भी काम के लिए आते हैं, बट उनका माइंडसेट उन्हीं के लेवल पे होता है।
हाँ बरोबर है।
Can you guide us how can we change the mindset of the people, please?
नहीं नहीं नहीं, देखो एक चीज बताऊं, पहली बात तो ये है कि जीवन हमारा है, हमको दूसरे का माइंड बदल के फायदा क्या है। और दूसरी बात ये है कि कृष्ण तो गीता कह के गए, बड़ी मेहनत पड़ी उनको अर्जुन का माइंड चेंज करने में, कृष्ण को। तो हम अपना माइंड चेंज कर लें ज़्यादा हमारे निकट है। हमारी समस्या हमारे माइंड से है। थोड़ा सा आपने सवाल पूछा तो मैं आपको बता दूं, आप ये गलतफहमी निकाल दो। मैं बार-बार कह रहा हूं, आप मुझे आगे ले जाएंगे, मुझे अच्छा लगता है, मुझे भी केजी की बातें करना अच्छा नहीं लगता। आप मुझे बोलेंगे गीता पे बोलो तो मैं इससे हजार गुना खिल जाऊंगा, क्योंकि वो असली psychology है। लेकिन अब अभी वहां की बात क्यों करें। लेकिन दूसरे के माइंड से, दूसरे से मनुष्य जीवन का ताल्लुक नहीं है, आपका ताल्लुक सिर्फ अपने से है। और ये बेहोशी है जो आपको दूसरा जीवित दिखाई दे रहा है, इसलिए इस जगत को माया कहते हैं। ये बेहोशी है, दूसरा जीवित कैसे मुझे आज तक समझ में नहीं आया। लेकिन इसके लिए हमको गहरा उतरना पड़ेगा, दूसरा है ही नहीं। मनुष्य को वो परम स्वतंत्रता कुदरत की तरफ से उपलब्ध है कि वो ना चाहे तो उसे कोई चीज असर ना करे, कर ही नहीं सकती। अगर बीबी कटकट कर रही है, आप पे असर हो रहा है, क्योंकि आप असर होने दे रहे हैं, समझ लेना।
एक बार अवॉइड कर लेना और ज्यादा खुश होना, जितना चिल्ला उतना और हंसना, वाह वाह मजा आया, मजा आ रहा है। दूसरी बार आजीवन नहीं करेगी। यह स्वतंत्रता कुदरत की तरफ से आपको उपलब्ध है, लेकिन क्या प्रॉब्लम है कि हम स्वतंत्रता का उपयोग नहीं करते। दूसरा कह के चले जाता कि ये वास्तु से मेरा उद्धार हो गया, आपको नहीं मालूम उसको ये बोलने के लिए पैसे दिए, आप फंस जाते हैं। तो दूसरा कुछ भी बोले, अरे वेदों में कुछ भी लिखा है, वेद आपकी आत्मा से ज्यादा ज्ञाता हो गई, हो ही नहीं सकती। जब अष्टावक्र ने जनक को ज्ञान दिया तो आधे घंटे की बातचीत के बाद जनक बोलते हैं मैं ज्ञान को उपलब्ध हो गया, मैं परमात्मा हो गया। अष्टावक्र चौंक गए, इतनी जल्दी? हालांकि जनक में काबिलियत बहुत ज्यादा थी अर्जुन से, लेकिन फिर भी इतनी जल्दी? तो उन्होंने बोला चेक करूं। तो बोले तुझे क्या अनुभव हो रहा है? तो बोलता है मुझे लगता है कि मैं इतने साल व्यर्थ बेहोश पड़ा रहा, अरे सूर्य भी मैं हूं, चांद भी मैं हूं, तारा भी मैं हूं, संसार का ज्ञान भी मैं हूं, संसार की कोई वस्तु ऐसी नहीं जिसमें मैं नहीं हूं। मेरा मुझको नमस्कार, मेरा मुझको नमस्कार। तब अष्टावक्र ने माना कि हाँ इसको पक्का ज्ञान हो गया। अगर वो कह देता कि अष्टावक्र तुमको नमस्कार, तो अष्टावक्र वही उसके कान पकड़ते। मैं चाहता हूं आप अपने आप को नमस्कार करें, लेकिन आप कहते हैं कि नहीं मुझे सिलेक्ट करके बताइए पूरे उसमें से कौन से अच्छे हैं। मैं बोलता हूं छोड़ो उनको, तो आप बोलते हैं यार ऐसी ऐसी बातें क्यों करते हो, हमको भटकाते क्यों? मैं भटका नहीं रहा, भटकाना होता तो आपको अभी तीन चार अंगूठियां पहना देता, मैं भगवा पहन के आ जाता और यहां से जाके मस्जिद जाता और वहां दाढ़ी बढ़ा लेता, कुछ फर्क नहीं पड़ता है। करते हैं, डबल शिफ्ट में भी काम करते हैं, मुझे नहीं करना है। तो दूसरा आपको इफेक्ट कर सकता है, यही एकमात्र भ्रम है। अब वो दूसरे में सब आ जाते, दूसरे में भगवान भी आ जाता, कोई सिलेक्शन नहीं है, दूसरे में सब आ जाते, आपको आपके अलावा कोई प्रभावित नहीं कर रहा है। उस यात्रा पे मैं ले चल रहा हूं, मेरे साथ चलिए, लेकिन मेरा प्रभाव पड़ने दीजिए। हाँ
नमस्कार, मैं ये समझ रहा हूँ कि ये आकर्षण का विषय है। मैंने दोपहर को तीन बजे सोचा था कि मुझे आपका प्रोग्राम अटेंड करना है, मगर बहुत सारे प्रॉब्लम भी थे, मगर मैं कर पाया हूँ, वो भी मेरे बेटे के साथ। तो हम जो सोचते हो पूरा हो ही जाता है और ये मन का विषय है, वो मैं समझ पाया हूँ।
थोड़ा सा प्लीज, मैंने आपको बहुत अच्छे समझाया। बुद्धि विचारों का जगत है, मन भावों का जगत है, और भाव और विचार में आप फर्क करना शुरू कर देना, क्योंकि लकीर बारीक है। जब आप बहुत गहराई से भावुक होते तो आपको लगता है आप ऐसा सोच रहे हैं, तो समय आप सोचते रहे, आपका भाव बुद्धि पे हावी है। और जब आपका विचार भाव पे हावी है तो बुद्धि भारी है, जब भाव विचार पे हावी है तो मन भारी है। और हमेशा मन जीतेगा अगर बुद्धि से तो आपका जीवन सही ट्रैक पे जाएगा, अगर विचार भाव से जीतेगा तो आपका जीवन पटरी से उतर जाएगा। बड़ा बारीक फर्क है विचार और भाव।
दुनिया की हर एक भाषा की अनुभूति ज़्यादा है या मन की भाषा की अनुभूति ज़्यादा है?
मन की भाषा ही नहीं है, भाषा बुद्धि का विषय है। मन को भाषा है ही नहीं, मन को भाषा की जरूरत ही नहीं है। आपने किस सेंस में पूछा मुझे नहीं मालूम, लेकिन ये बात अच्छे समझ लेना कि मन को भाषा है ही नहीं। अगर ये बात आपने समझ ली तो आप चंद ज्ञानियों में हो जाएँगे। मन को भाषा नहीं है, भाषा बुद्धि को है। भाषा की जरूरत किसको पड़ती? जो डिवाइड करता। समझ लेना, आपकी बुद्धि डिवाइड करती, आपकी बुद्धि सोचती कि ये कर्म बुरा है, है ना। अर्जुन की बुद्धि भी यही सोच रही कि ये कर्म बुरा है, आपकी बुद्धि भी ये सोचती कि ये कर्म बुरा है या ये काम करना चाहिए, इसमें अच्छा लगता है। मन ऐसा कुछ नहीं सोचता, मन एक ही चीज सोचता और एक ही बात से परिणाम आता कि आपका उस काम में ध्यान कितना है। बस वो काम क्या कर रहे हैं उससे मन को कोई मतलब नहीं है। अगर आप ध्यान से पैसा कमाएँगे तो मन के लिए वो ध्यान ही है। मन के लिए बुद्ध भी संत है और बिल गेट्स भी संत है, अगर ध्यान से काम कर रहे हैं तो। मन की भाषा ध्यान है, मन की भाषा आनंद है। फिर किस चीज से मिलता या आपकी बुद्धि अच्छा बुरा करती रहती, इसमें फंस जाते। मन की भाषा आनंद है, मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, बस खलास। इसलिए मन को भाषा की जरूरत नहीं है, मन भावों का जगत है और सारे परिणाम मन से आ रहे हैं। फिर हम सोचते यार ये 24 घंटे मंदिर में बैठा है, कर क्या रहा है, दक्षिणा का इंतजार। और बिल गेट्स सिर्फ कमा रहे हैं, 80% धन चैरिटी कर पाते। समझ लेना, क्योंकि मन के लिए ध्यान है। आपका जहाँ ध्यान लगे आप संत है, आपका ध्यान हटता है वहीं तो असंतत्व आ रहा है हमारे जीवन में। तो मन की भाषा शब्दों की नहीं है, तोड़ने की नहीं है, आनंद है। मन की भाषा मस्ती है, दुख है, सब मन की भाषा। Please।
Hello.
Hmm.
Uh, good evening, sir. Yeah, actually, I have few questions on No State Mind, but before that, first of all, I would like to know about you. I mean, how was your life before 20 years back and after start doing all these things? Now, what is your feeling and I mean, what made you to start doing this? So this is, I, I need a small biography of you. Thank you very much.
मैं पूरी बायोग्राफी लिखने की सोच रहा हूँ, स्मॉल बायोग्राफी मांग रहे हैं।
<laughs> अभी मेरी बायोग्राफी क्या करेंगे आप यार, बस ये समझ लो कि मैंने जो बताया वही मेरी बायोग्राफी है। जब मैं 8-9 साल का था तो हम गरीब परिवार में पैदा हुए थे, तो मोहल्ले में दोस्तों के साथ खेलते रहते थे। तो एक दोस्त था रवि जाकर, तो एक दिन उसने बोला कि यार चलो चलो अपने को आर्य समाज चलना है। मैं 8-9 साल का हूँगा, मेरे माताजी पिताजी भी यहीं बैठे हुए हैं। तो मैंने बोला क्या है वहां पर? सबने पूछा निश्चित रूप से क्या है? अरे बोले मेरे पिताजी का भाषण है, सुनना ही पड़ेगा। उन्होंने बोला 5-6 दोस्तों को पकड़ के ला। मैंने बोला चलो भाई, तो मैं तो पहुंच गया। अब पहुंच गया तो उनके पिताजी ने 15-20 मिनट मूर्ति पूजा के खिलाफ भाषण दिया। हम लोग बाहर निकल गए भाषण सुन के। तो उनका खुद का लड़का बोलता है इसमें की हरकत करते हैं घर पे भी, इसलिए घर पे इनको कोई पूछता नहीं है। दोस्तों को यही ख्याल, अरे कैसे पापी हैं बोले। लेकिन मेरे को बात 100 टका उसी दिन जम गई। मैंने बोला मूर्ति पूजा में रखा क्या है? तो हमारी माता जी यहीं बैठी है, तो उनके भी अब ब्राह्मण परिवार, आप समझ सकते हैं कैसी मजबूरी हो जाती होगी। तो बोले इसको कुछ भूत चढ़ गया है। वो कुछ हमारे रिश्तेदार बोले कि और वो क्या हो गया, कुछ कहते हैं ना इसको उतारना पड़ेगा भूत भूत क्या वो कुछ चढ़ गया है इसको, किसी ने टोना टोटका कर दिया है। इनके ये विचार सुन के मैं तो नास्तिक ही हो गया। मैंने बोला मंदिर जाने वालों की बुद्धि ऐसी चल रही है यार, एक वैचारिक मैंने स्टेप लिया है, उसको जादू टोना टोटका से क्या ताल्लुक, मैं तो नास्तिक हो गया। तो जीवन में जब भी हुआ फास्ट परिवर्तित हुआ हूं मैं। मैंने यही बोला ना कि समय कहाँ है बस, और वहां से यहां पर खड़ा हूं। और अभी आप फिर चेंज कर देंगे, मैं फिर चेंज होने को तैयार बैठा हूं। Thank you very much.
Krishna. Krishna का बचपन कैसा गुजरा? कृष्ण राधा का प्यार क्या था? कृष्ण ने कितने विवाह किए? कृष्ण की चाइल्ड psychology क्या थी? कृष्ण ने ग्वाले से द्वारकाधीश तक का सफर कैसे तय किया? ये यादव स्थली क्या है? इन तमाम सवालों के जवाब जानिए।
Deep Trivedi द्वारा लिखित किताब।
मैं कृष्ण हूं। ये किताब कृष्ण के संपूर्ण जीवन पर रिसर्च करने के बाद deep trivedi द्वारा कुछ इस साइकोलॉजिकल अंदाज में सिलसिलेवार रूप से लिखी गई है कि जिसे पढ़ते पढ़ते आपका जीवन भी बदलता चला जाएगा।
मैं कृष्ण हूँ।
ये किताब अंग्रेजी, हिंदी, मराठी तथा गुजराती में एक साथ आत्मन ई स्टोर डॉट कॉम साथ ही सभी प्रमुख ई कॉमर्स साइट्स पर भी उपलब्ध है।
जब भी कोई बच्चा पैदा होता, माता-पिता बड़ी उम्मीद लगाते,
ये जरूर एडिसन बनेगा, ये जरूर स्टीव जॉब्स बनेगा, ये जरूर सफल होगा।
परंतु होता ऐसा कुछ नहीं। अधिकांश जीवन की चक्की में पिसकर रह जाते हैं। क्यों? सिर्फ गलत शिक्षा तथा गलत परवरिश के कारण, साइकोलॉजिकल अज्ञान के कारण। अतः बच्चों की psychology समझने हेतु एवं उनकी क्षमता निखारने हेतु।
आज ही खरीदें श्री deep trivedi द्वारा लिखित किताब मैं मन हूँ। ये किताब आत्मन ई स्टोर डॉट कॉम पर उपलब्ध है। सुनिए श्रीमद् भगवद गीता, कृष्ण और अर्जुन का अद्भुत संवाद, संपूर्ण 18 अध्याय। हरीश भिमानी, कृष्ण भुटानी, विष्णु शर्मा और अरविंद मेहरा की मधुर आवाजों में श्रीमद् भगवद गीता, विश्व का सबसे उच्चतम ज्ञान, हर समस्या का बस एक समाधान। 4 CD set now available at 20% discount only on Atman e-store and all other leading e-commerce sites. हर बच्चे में सफल और महान बनने की संभावना छिपी होती है। सवाल बच्चे द्वारा अपनी प्रतिभा को निखारने का तथा सही परवरिश पाने का ही होता है। deep trivedi द्वारा लिखित रोचक ग्राफिक बुक्स पढ़िए। The story of Thomas Edison, अनपढ़ एडिसन के महान वैज्ञानिक बनने की दास्तान। नॉटिनस टू ग्रेटनेस, स्टीव से स्टीव जॉब्स बनने की कहानी।
Haughty to dainty child psychology समझने हेतु शेर के बच्चे की कहानी। न सिर्फ बच्चों बल्कि हर माता पिता व टीचर के लिए भी आवश्यक ग्राफिक बुक्स हिंदी तथा अंग्रेजी में आत्मन ई स्टोर तथा अन्य सभी ई कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध।